नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TIMS Academy में। आज की इस video main hum बात करेंगे vaishnav एवं shaiv dharm से जुड़े कुछ important MCQs के बारे में। तो video को end तक जरूर देखना और अगर आपको ये video पसंद आए तो इस video को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना। दोस्तों, हमने बैंकिंग, एसएससी और स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स के ऑफलाइन बैचेस भी स्टार्ट कर दिए हैं। हमारा कोचिंग सेंटर सुन्नी में है। अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगी, वहां से आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, vaishnav dharm के प्रवर्तक किसे माना जाता है? इसका आंसर है कृष्ण। तो vaishnav dharm के प्रवर्तक किसे माना जाता है? कृष्ण को माना जाता है, जो वृषण कबीले के थे और उनका निवास स्थान मथुरा था। तो कहां से थे? वृषण कबीले से थे और निवास स्थान कहां का था? मथुरा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, vaishnav dharm के बारे में जानकारी कहां से मिलती है? इसका आंसर है उपनिषदों से। तो vaishnav dharm के बारे में जानकारी उपनिषदों से मिलती है। तो vaishnav dharm के बारे में जो सामान्य जानकारी हमें उपनिषदों से मिलती है और इसका विकास भगवत dharm से हुआ था। तो vaishnav dharm का विकास कहां से हुआ था? भगवत dharm से हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विष्णु के दस अवतारों की जानकारी का स्रोत है। इसका आंसर है मत्स्य पुराण। तो विष्णु के दस अवतारों की जानकारी कहां से मिलती है? मत्स्य पुराण से मिलती है। शास्त्रों में विष्णु के चौबीस अवतारों के बारे में बात की गई है, पर जो मत्स्य पुराण में है वहां पे सिर्फ प्रमुख दस अवतारों के बारे में ही जानकारी मिलती है। तो शास्त्रों में चौबीस अवतार दिए गए हैं और मत्स्य पुराण में सिर्फ दस अवतारों के बारे में बात की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विष्णु का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? इसका आंसर है ऋग्वेद। तो भगवान विष्णु का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ पे मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, vaishnav dharm में ईश्वर को प्राप्त करने के लिए सर्वाधिक महत्व किसे दिया गया है? इसका आंसर है भक्ति को। तो जो vaishnav dharm में ईश्वर को प्राप्त करने के लिए सर्वाधिक महत्व भक्ति को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान विष्णु के सुदर्शन चक्र में कितनी तिलियां हैं? इसका आंसर है छह। तो भगवान विष्णु के सुदर्शन चक्र में छह तिलियां हैं। सुदर्शन चक्र भगवान विष्णु का अस्त्र है और इसको उन्होंने स्वयं तथा अपने कृष्ण अवतार में धारण किया है। शिव महापुराण के अनुसार इस चक्र को भगवान विष्णु ने गढ़वाल के श्रीनगर स्थित कमलेश्वर शिवालयों में तपस्या करके प्राप्त किया था। तो कहां प्राप्त किया था? गढ़वाल के श्रीनगर स्थित कमलेश्वर शिवालयों में तपस्या करके प्राप्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, vaishnav dharm किसकी पूजा पर आधारित है? इसका आंसर है विष्णु। तो vaishnav dharm किसकी पूजा पर आधारित है? भगवान विष्णु की पूजा पर आधारित है। vaishnav dharm विष्णु पूजा पर आधारित है तथा अवतारवाद में भी वो विश्वास रखते हैं। तो vaishnav dharm में अवतारवाद पर भी विश्वास किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनानी राजदूत मैगस्थनीज ने हेराक्लीज किसे कहा है?
इसका आंसर है कृष्ण को। तो यूनानी राजदूत मैक्सथनीज ने हेराक्लीज किसे बताया है? भगवान कृष्ण को बताया है। यूनानी राजदूत मैक्सथनीज ने शूरसेन मथुरा के लोगों को हेराक्लीज का उपासक कहा है, जिसका तात्पर्य कृष्ण से है। तो हेराक्लीज किसे कहा है मैक्सथनीज ने? कृष्ण को कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्ण का सबसे पहले उल्लेख किस उपनिषद में मिला है? इसका आंसर है छांदोग्य उपनिषद में। तो भगवान कृष्ण का सबसे पहले उल्लेख छांदोग्य उपनिषद में देवकी के बेटे और अंगिरस के शिष्य के रूप में मिला है। तो छांदोग्य उपनिषद में मिला है देवकी के बेटे के रूप में और अंगिरस के शिष्य के रूप में मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिरुपति बालाजी मंदिर कहाँ स्थित है? इसका आंसर है आंध्र प्रदेश। तो तिरुपति बालाजी मंदिर कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश में स्थित है। इस मंदिर को तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर भी कहा जाता है और ये विष्णु भगवान का मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान शिव की उपासना करने वाले उपासकों को क्या कहा जाता है? इसका आंसर है शैव। तो भगवान शिव की उपासना करने वाले उपासकों को क्या कहा जाता है? शैव कहा जाता है। भगवान शिव की पूजा करने वालों को शैव और शिव से संबंधित धर्म को शैव धर्म कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवलिंग उपासना का प्रारंभिक पुरातात्विक साक्ष्य कहाँ मिले हैं? इसका आंसर है हड़प्पा। तो शिवलिंग उपासना का प्रारंभिक पुरातात्विक साक्ष्य कहाँ मिले हैं? हड़प्पा में मिले हैं। तो सबसे पहले जो आपका सिंधु घाटी सभ्यता में है, वहां से लेकर हमें शिवलिंग उपासना के साक्ष्य मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैव धर्म का सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय कौन है? इसका आंसर है पशुपत संप्रदाय। तो शैव धर्म का सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय पशुपत संप्रदाय है और इसके संस्थापक लव कुलिश है और लव कुलिश को भगवान शिव के 18 अवतारों में से एक माना जाता है। तो पशुपत संप्रदाय के संस्थापक कौन है? लव कुलिश है और उन्हें भगवान शिव के 18 अवतारों में से एक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवलिंग का पहला स्पष्ट वर्णन कहाँ मिलता है? इसका आंसर है मत्स्य पुराण में। तो शिवलिंग का पहला स्पष्ट वर्णन कहाँ पे मिलता है? मत्स्य पुराण में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अथर्ववेद में इनमें से क्या शिवजी को नहीं कहा जाता था? इसका आंसर है रुद्र। तो अथर्ववेद में शिवजी को पशुपति भी कहा जाता है, भव भी कहा जाता है और भूपति भी कहा जाता है, पर रुद्र नहीं कहा जाता है। जो अथर्ववेद में शिव को भव, शर्व, पशुपति और भूपति कहा जाता है और जो रुद्र है वो उसका उल्लेख हमें कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। तो ऋग्वेद में शिवजी को रुद्र नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध राज राजेश्वर शैव मंदिर कहाँ स्थित है?
इसका आंसर है तमिलनाडु में। तो प्रसिद्ध राज राजेश्वर शैव मंदिर तमिलनाडु के तंजौर में स्थित है। यह एक हिंदू मंदिर है और 11वीं सदी के प्रारंभ में यह बनाया गया था और राजा राजचोल प्रथम ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था और यह मंदिर पूरी तरीके से ग्रेनाइट से बना हुआ है। तो राज राजेश्वर शैव मंदिर तंजौर तमिलनाडु में स्थित है और यह राजा राज चोल प्रथम ने बनवाया था और यह मंदिर पूरी तरह ग्रेनाइट से बना हुआ है और इस मंदिर को यूनेस्को ने विश्व धरोहर घोषित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में शिव भगवान के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर है रुद्र। तो ऋग्वेद में शिव भगवान के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? रुद्र शब्द का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिव के कौन महान उपासक ने सर्वप्रथम अपने राज्य मुद्रा पर शिव एवं नंदी का अंकन करवाया था? इसका आंसर है कुषाण शासक ने। तो कुषाण शासक ने सर्वप्रथम अपनी मुद्राओं पर शिव और नंदी का एक साथ अंकन करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? इसका आंसर है काठमांडू नेपाल में। तो पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? काठमांडू नेपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलोरा में स्थित कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? इसका आंसर है राष्ट्रकूटों ने। तो एलोरा में स्थित जो कैलाशनाथ मंदिर है उसका निर्माण राष्ट्रकूटों ने करवाया था। तो ये थे वैष्णव और शैव धर्म से जुड़े कुछ important MCQs. तो कैसा लगा आपको हमारा आज का ये वीडियो, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिए। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियोस यहाँ पे लाते रहेंगे। धन्यवाद।